मित्रों, अगर मैं आपसे कहूँ कि दुनिया भर में बहुत सारे जीवों में मानव अलग सिर्फ एक कारण से, और वो कारण है जिज्ञासा। क्योंकि मानव के अंदर जिज्ञासा की भावना होती है और उसी जिज्ञासा को शांत करने के लिए मानव ढेर सारी शोध करता है, नए नए आविष्कार करता है, इसीलिए वो अन्य जीवों से बिल्कुल अलग है और ज़्यादा बुद्धिमान माना जाता है। ठीक है, तो आज मेरा काम सिर्फ इतना है कि मैं आपकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए आया हूँ, और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, हम महीनों से दोस्तों लगातार इस तरह के वीडियोज पर काम कर रहे हैं जिससे आपके मन की जिज्ञासा शांत हो सके। मैं आपसे पूछूँ कितने दिन जो है पढ़ते लिखते हो गया, सब कुछ जानते हो गया, लेकिन मैं आपसे कुछ सवाल अगर पूछूं कि मुझे बताइए कि गीता पर हाथ रख के ही कसम क्यों खाई जाती है। ठीक है, हम लोग अक्सर पिक्चर में देखते हैं कि जो कोई हिंदू होता है तो उसको गीता पर हाथ दिला रख कर कसम खिलाया जाता है, कोई मुस्लिम होता है तो उसे कुरान पर जो हाथ रख के कसम खिलाया जाता है। ऐसा पिक्चरों में भी होता है या फिर रियल लाइफ में भी इस तरह की कुछ चीज़ें होती हैं? ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। जैसे पूछूं कि दोस्तों आप कोर्ट में दोस्तों जज के पास इस तरह का हथौड़ा देखते हैं, ठीक है, इस तरह का हथौड़ा क्यों होता है? माइक रख लिए होते, बोल दिए होते, तेजी से बातें समझ में आ गई होती, तो ये हथौड़े की क्या जरूरत है? या कह दो दोस्तों न्याय न्याय की मूर्ति अक्सर आप देखते होंगे, न्याय की मूर्ति के एक हाथ में तराजू है तो दूसरे हाथ में क्या है, तलवार होता है। ये तलवार भी दो धारी तलवार होता है। ठीक है, फिर ऐसी मूर्तियां क्यों रखी जाती हैं? आपसे कह दूं कि वकील जो होते हैं काला कोट ही क्यों पहनते हैं? ठीक है, कोई आज तक बताया नहीं आपको, ठीक है, क्योंकि ये सारी बातें कभी किताब में नहीं मिलती हैं। ठीक है, ये वो बातें हैं जिनके जवाब सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे कि ऐसा क्यों होता है। आइए इसी पर हम चर्चा करते हैं। मुझे 10-5 मिनट का समय देंगे तो मैं सारी बातें आपको बखूबी समझा पाऊंगा। अपनी बातें मैं शुरू करूंगा दोस्तों सबसे पहले इससे कि जज के अदालत में जो हथौड़ा होता है, ये हथौड़ा क्यों होता है। दोस्तों आज की बात नहीं, बहुत पुरानी बात है। इसके बारे में अगर आपको जानना होगा तो मैं आपको थोड़ा सा समय से पहले लेके चलूंगा और आपको बताऊंगा। पहली बात, जिसे हम हथौड़ा कहते हैं वो हथौड़ा नहीं होता है, ठीक है, बेइज्जती नहीं करना है, ठीक है, वो हथौड़ा नहीं होता है। हालांकि कहा जाता है कि ये हथौड़ा जो होता है शक्ति का प्रतीक होता है। हथौड़े से क्या किया जाता है, निर्माण भी किया जाता है। भाई घर वगैरह बनाना है तो आप निर्माण करेंगे, जैसे मान लो फर्नीचर बना रहे हैं, कुर्सी बना रहे हैं, टेबल बना रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो हथौड़े से निर्माण भी होता है और हथौड़े से विनाश भी होता है। एवेंजर तो देखा होगा आपने, विनाश वाला हथौड़ा भी देखा होगा, ठीक है। कुल मिला जुला के घर को तोड़ा भी जाता है, यानी घर को बनाया भी हथौड़े से जाता है, घर को तोड़ा भी हथौड़े से जाता है। ये हथौड़ा जो है शक्ति का प्रतीक है जो अदालत में जज के पास होता है, क्योंकि जज उस अदालत का सर्वे सर्वाधिकारी होता है, ठीक है। इस हथौड़े को तकनीकी रूप से दोस्तों क्या कहते हैं, इसे गैवेल कहा जाता है, ठीक है। तकनीकी रूप से इस हथौड़े को क्या कहते हैं, गैवेल कहा जाता है। और इसकी उत्पत्ति मध्यकालीन इंग्लैंड में हुई थी, भारत में नहीं हुई थी। क्यों? क्योंकि भारत तक काफी समय तक अंग्रेजों के उपनिवेश के रूप में रहा है। अंग्रेजों की पद्धतियां, अंग्रेजों के नियम कानून भारत पे थोपे गए, लगाए गए, ठीक है। इस वजह से वहां की जो कल्चर की चीजें थी वो भारत में भी आ गई, ठीक है। तो वहां इस तरह के हथौड़े का प्रयोग होता, हथौड़े नहीं गैवेल का प्रयोग होता था, तो भारत में भी दोस्तों गैवेल का प्रयोग होने लगा। बहुत सारे बच्चे नहीं जानते, लोग नहीं जानते कि भाई इसे गैवेल कहते हैं। चलिए एक पल के लिए मान भी लिया सर गैवेल है, तो आगे क्या दोस्तों होता क्या था कि वहां की अदालतों में मकान मालिक और किराएदारों के बीच में, या फिर दोस्तों जब किसी दो पार्टी को बुला करके विवाद शांत कराया जाता था तो भीड़ लगी होती थी। अब उस भीड़ में दोस्तों धक्का मुक्की तक हो जाता था, लड़ाई झगड़े तक हो जाते थे। उस लड़ाई झगड़े को शांत कराने के लिए जो जज होता था वो टेबल पर उस हथौड़े से पीटता था, क्योंकि तब दोस्तों इलेक्ट्रिक चीजों का आविष्कार नहीं हुआ था, ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वगैरह नहीं थी कि वहां माइक से बोलते हैं, ठीक है, हथौड़े से पीटते थे। अब आप कहेंगे सर हथौड़े से पीटने की क्या जरूरत थी, घंटी बजा लेते हैं। घंटी तो पुरानी परंपरा में थी ना, घंटी बजा लेते, उससे सुन लेते हैं। देखिए घंटी की आवाज सदैव एक जैसी रहती है, जबकि हथौड़े को समय के अनुरूप अलग-अलग एंगल से पीटा जा सकता है, उससे अलग-अलग आवाज आ-, भाई धीरे पीटोगे तो कम आवाज आएगी, ज्यादा शोरगुल है तो ज्यादा पीटोगे तो दोस्तों एक तरह से एक्सप्रेशन के लिए भी दोस्तों जरूरी होता है, तो ये होता था। और पूरा कोर्ट रूम दोस्तों शांत हो जाता था उस हथौड़े की आवाज सुन करके, अगर इस तरह से गर्मा गर्मी का माहौल होता था तो। कोर्ट रूम को शांत और व्यवस्थित करने के लिए जज, अ, जो है वो पहले लकड़ी की मेज को पीटते थे, पहले लकड़ी की मेज को पीटते थे, लेकिन बाद में दोस्तों उस मेज के ऊपर क्या कर दिया गया, छोटा सा जो है लकड़ी का टुकड़ा रख दिया गया अलग से, क्योंकि ऐसा ना हो कि मेज को पीटते पीटते मेज ही टूट जाए। हाँ, तो इस तरह की भी चीजें थी। धीरे धीरे उसका स्थान एक लकड़ी के हथौड़ी ने ले लिया, ठीक है भाई, पहले हाथ से पीटा जाता था तो चोट तो लगेगी, ठीक है, फिर हथौड़ी आ गया, उस हथौड़ी को मेज पे पीटा जाता था। बाद में हथौड़ी के ठीक नीचे दोस्तों इस तरह से एक लकड़ी का गुटका रख दिया गया ताकि उस पर पीटा जा सके और लोगों को आगाह किया जा सके। यही बेसिकली नियम था। आपका अगला सवाल का जवाब देते हैं। कुल मिला जुला के दो चीजें सीखा कि हमारे देश की परंपरा नहीं थी, क्या अब लागू है भारत में? नहीं। अब केवल पि-, पिक्चर में दोस्तों इस तरह की चीजें देखते हैं। मोस्टली भारत में अभी जितने कोर्ट रूम है दोस्तों वहां इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं है, कहीं कहीं पे है, ठीक है। और ऐसी चीजें सिर्फ कोर्ट में नहीं होती, जहां कहीं नीलामी होता है वहां भी दोस्तों हथौड़ी रखा होता है और एक दो तीन के बाद एक हथौड़ी से दोस्तों वार किया जाता है कि ये बताया जाता है कि नहीं ये कॉन्ट्रैक्ट या ये नीलामी यहीं पर अब समाप्त होती है, उसके लिए भी दोस्तों हथौड़ी पीटा जाता है, आप जानते होंगे, ठीक है। और हथौड़ी के आधार, देखिए छोटा होता है तो हथौड़ी बोलेंगे, बड़ा होता है तो हथौड़ा बोलेंगे, वो तो नाम के आधार पर है। अगला सवाल जो आपके मन में था कि सर कोर्ट में जो गीता रखी होती है उस गीते पे हाथ रख के हम शपथ क्यों लेते हैं या कसम क्यों खाते हैं? देखिए पुरानी परंपराएं भी है और ये अंग्रेजों के द्वारा नहीं लाई गई, हर चीज अंग्रेजों ने नहीं लाया। ये दोस्तों मुगलों के समय में दोस्तों, अ, भारत में लाई गई थी। मुगल दरबार में जब दोस्तों न्याय व्यवस्था थी तो उस न्याय व्यवस्था के अंतर्गत हिंदू मुस्लिम सभी जाति के लोग आते थे, ठीक है। तब उतने ज्यादा क्रिश्चियन ईसाई भारत में तो थे नहीं कि उनको बुलाया जाए, तो बेसिकली देश में दो ही तरह के लोग थे, या तो हुन-, हिंदू या तो मुस्लिम, ठीक है। जब कभी वाद विवाद होता था तो उन्हें बुलाया जाता था। पुराने समय में जो लोग होते थे ये धर्म के प्रति जागरूक रहते थे, धर्म को सर्वे सर्वा मानते थे। देखिए आज क्या होता है, आज हम आप जो है कसम खाते फिर तोड़ देते हैं, कसम का कोई मूल्य नहीं समझते। उस समय वचन का मूल्य समझा जाता था। अगर दशरथ जी ने कैकेयी को वचन दिया था और राम जी न मानते तो क्या चला जाता, कुछ हो जाता?
नहीं होता कुछ। भाई उन्होंने वचन दिया, हमसे पूछ के थोड़े। अभी हमारे पिताजी वचन दे दें आ, किसी को कि नहीं मेरा पुत्र आईएएस ही बनेगा, आप बन के दिखा देंगे? अरे वो तो पिताजी का वचन था ना, उनसे हमसे क्या लेना, ये भावना होती, ठीक है। जबकि पुराने समय में चीज़ें अलग थी। मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ दोस्तों, जिस तरह से वचन अपने आप में इतना कारगर होता था, उसी तरीके से दोस्तों उस जमाने में धार्मिक मान्यताएं भी अपने आप में सर्वे सर्वा होती थी। अपने बच्चे के सर पर हाथ रख के कसम खाना या फिर अपने अपने धार्मिक ग्रंथों पर हाथ रख के कसम खाना, यह इस बात को दर्शाता था कि व्यक्ति जो कुछ बोलेगा सही बोलेगा, क्योंकि उस पर हाथ रखने के बाद कोई झूठ नहीं बोलता था। आदमी अपनी बात से मुकर जाता था, लड़ जाता था, मर जाता था, लेकिन कसम नहीं खाता था। आज की परिस्थिति अलग है, आज तो कसम खा के हर आदमी तोड़ना जानता है, ठीक है। खैर अलग मुद्दा है दोस्तों। ये मुगलों के समय में इस तरह की व्यवस्था थी, उनके दरबार की व्यवस्था थी। जो हिंदू लोग होते थे उनको गीता पे हाथ रख के कसम खिलाया जाता था, जो मुस्लिम होते थे उनको कुरान पे, और बाद में ईसाइयों को दोस्तों बाइबिल पे हाथ रख के भी कसम खिलाने की परंपरा शुरू हुई। बाद में दोस्तों अंग्रेज भारत में आए, मुगलों की समाप्ति होती है, ठीक है। सत्रह सौ सात में अगर बात करेंगे जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है, ठीक है, औरंगजेब की मृत्यु नहीं, औरंगजेब का शासन आता है, वो अंतिम मुगल बादशाह होता है। उसके बाद बहादुर शाह प्रथम के समय से अगर आप बातचीत करेंगे, ठीक है, तो दोस्तों बहादुर शाह प्रथम की बात करें, अगर 1707 में जब औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है तब की बात करें, ठीक है, तो उसके बाद से दोस्तों बहादुर शाह प्रथम आ जाते हैं, ठीक है। मुअज्जम आजम कामबख्श से तीन पुत्र थे औरंगजेब के, पता होगा, ठीक है, लड़ाई वगैरह होती है, धीरे धीरे पतन की स्थिति बनती है। अंतिम में आप पढ़ेंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, उस समय दोस्तों मुगल बादशाह थे बहादुर शाह जफर, जिन्हें बहादुर शाह द्वितीय भी कहते थे, ठीक है, अंग्रेजों ने उन्हें फांसी दे दी, ठीक है, और फांसी का रंग निर्वासित कर दिया था रंगून, ठीक है, और भारत में बहुत सारे जो क्रांतिकारी थे उन्हें फांसी दे दिया गया, किसी को तोप से उड़ा दिया गया, किसी को गोली मार दिया गया, ऐसी चीजें हुई, ठीक है। वो भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी कहा जाता है। कुल मिला जुला के वहीं पर मुगल शासन का अंत हो गया। भारत में दोस्तों अंग्रेजों का शासन व्यवस्था स्थापित हुआ और भारत में एक नया अधिनियम आया अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में, जिसे कहते थे भारतीय ओथ अधिनियम, ठीक है। इस अधिनियम के द्वारा दोस्तों ये चीजें लागू कर दी गई और ये जो धार्मिक व्यवस्था थी कसम खाने की, इसे भी दोस्तों लागू कर दिया गया, ठीक है। सभी अदालतों में जो मुगलों के द्वारा शुरू किया गया था वो अंग्रेजों ने चेंज नहीं किया। कब तक सर ये कसम खिलाई गई भारत में लोगों को? तो दोस्तों ये कसम खिलाई गई 1969 तक, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर तक दोस्तों। उन्नीस सौ उनहत्तर उसी साल है, वही साल है जिस साल दोस्तों भारत में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। ये वही साल है जिस साल नासा ने आर्टेमिस मिशन जो था दोस्तों वो भेजा था चंद्रमा पर, ठीक है, अपोलो वाला आर्टेमिस ने, अपोलो, ठीक है, वो चंद्रमा पर भेजा था। नील आर्मस्ट्रांग का नाम सुना होगा, उन्होंने चंद्रमा पर अपना कदम रखा था, ये वही साल है, ठीक है। तो 1969 में दोस्तों ये हाथ रखकर जो कसम खाने की परंपरा थी इसको समाप्त कर दिया गया, ठीक है। और लॉ कमीशन था दोस्तों, लॉ कमीशन ने अब 28वीं रिपोर्ट सौंपा था, उसी रिपोर्ट में कहा था कि अभी इस अधिनियम को चेंज करने की जरूरत है, तो इस अधिनियम में सुधार करके इसकी जगह पर ओथ अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर लाया गया और उसी के तहत दोस्तों बंद कर दिया गया। लेकिन मूवी में दोस्तों अभी भी इस तरह की चीजें लागू है। तो पूछा जाए कि क्या अभी भी चीजें हैं, तो नहीं, भारत में अब ये चीजें बंद हो गई है, इस तरह से कसम वगैरह नहीं खाने को मिलता है। हालांकि टीवी सीरियल में थोड़ा सा अट्रैक्शन के लिए इस तरह की चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। अब आपका अगला सवाल आपके मन में जो था कि सर इस तरह की जो लेडी होती है, पहली बात है लेडी है कौन, ये इतिहास हमको जानना पड़ेगा। लेडी कौन है, इनके हाथ में तराजू क्यों है, इनके हाथ में तलवार क्यों है, दोनों बातें, दोनों तीनों बातें, और इनकी आंखों पर पट्टी क्यों बंधी है, ये तीन चार बातें हम जानेंगे अभी इसी वक्त, ठीक है। तो सबसे पहले जानिए लेडी कौन है। इस लेडी के बारे में दोस्तों जानने के लिए दो तीन देशों के नियम को समझना पड़ेगा, क्योंकि ये हमारे देश की कल्पना नहीं थी। ये कल्पना दोस्तों सबसे पहले अंग्रेजों ने लाई, ये अंग्रेजों के यहाँ की भी कल्पना नहीं थी, अंग्रेजों ने इसे अलग-अलग देशों से सीखा था। तो मैं आपको लेके चलता हूँ दोस्तों इस मूर्ति के बारे में बताने। इस मूर्ति को वर्तमान में लेडी जस्टिस की मूर्ति कहा जाता है। लेडी जस्टिस, लेडी मतलब एक महिला की मूर्ति है, जस्टिस मतलब न्याय देने वाली, इसलिए इन्हें जस्टिसिया भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जस्टिसिया या लेडी जस्टिस के नाम से जानते हैं, जिसका जिक्र मिस्र की देवी माट के रूप में होता है। मिस्र जो देश है दोस्तों, इजिप्ट जिसे मिस्र कहते हैं, जहां पिरामिड वगैरह है, ठीक है, वहां एक देवी है, उनका नाम है माट, ठीक है। कहा जाता है मिस्र की देवी माट है, ठीक है। और कुछ लोग दोस्तों अलग अलग देवी के रूप में जानते और मानते हैं। तो माट करती क्या दोस्तों, जो वहां की माट देवी थी, ये मिस्र की समरसता, न्याय और कानून और शांति व्यवस्था की विचारधारा का प्रतीक मानी जाती हैं। माना जाता है कि मिस्र में दोस्तों जो शांति व्यवस्था है, जो कानून व्यवस्था है, वो इन्हीं के द्वारा चलाया जा रहा है, ठीक है। इस तरह से दोस्तों इनको सर्वे सर्वा माना जाता है। जैसे हमारे यहाँ पर क्या है, पालन पोषण करने वाला कौन है दोस्तों, कहा जाता है विष्णु जी। संहारक कौन है, कहा जाता है शिव जी। ऐसे हर लोगों का अलग अलग रोल है। उसी तरह से देवी माट का रोल है, ऐसा मिस्र के लोग कहते हैं। और एक देश दोस्तों और है, याद रखेंगे, यूनान। यूनान की देवी थी दोस्तों थेमिस और डाइक, ठीक है। थेमिस और डाइक, डाइक को कहीं कहीं पे दोस्तों डाइस भी लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये यूनान की देवी थी। वहीं दोस्तों इनके बारे में कहा जाता है कि ये यूनान में सच्चाई और कानून व्यवस्था की प्रतीक हैं। डाइक जो है वो नैतिक व्यवस्था के प्रतीक हैं, तो उनके रूप में भी दोस्तों इसका चित्रण किया जाता है, ठीक है। तो अलग अलग देशों के लोग दोस्तों इसे अलग अलग मानते हैं। इसी तरह से एक रोमन संस्कृति की बात करें तो रोमन संस्कृति में ही इन्हें क्या कहा जाता है, जस्टिसिया कहा जाता है, न्याय की देवी कहा जाता है। लेडी जस्टिस यानी न्याय की देवी के हाथ में तराजू और तलवार दोनों होते हैं और साथ में दोस्तों आंखों पे पट्टी बंधी होती है। अब एक एक चीज पढ़ते हैं, पट्टी ही क्यों, ये आंखें खुली क्यों नहीं होती है? दोस्तों भारत में कई बार इसका गलत तरीके से दोस्तों वर्णन किया गया है कि कानून अंधा होता है। देखिए कानून अंधा होता है, इसका बिल्कुल सही है, कानून ये पट्टी बंधने का मतलब ही अंधा होना। तो कानून अंधा होता है इसका मतलब ये नहीं कि कानून सच्चाई को नहीं जानता। अंधे होने का तात्पर्य है कि कानून सबके लिए एक समान है, दोनों पक्षों को अपनी बात रखनी, अपनी राय रखने का मौका दिया जाता है। जज उसको सुनने के बाद ही अपना स्टेटमेंट देते हैं ताकि सभी को न्याय मिले। इसलिए दोस्तों कहा गया कानून अंधा होता है। अंधा का तात्पर्य नहीं, नहीं कानून का दुरुपयोग होता है। अंधा का तात्पर्य है कि कानून हम सभी के लिए समान है, चाहे कोई बहुत बड़ा आदमी हो चाहे कोई बहुत छोटा आदमी हो, इससे फर्क नहीं पड़ता, ये कानून सभी के लिए समान है। तो पट्टी बंधने का मतलब यही है, ठीक है। तो कह रहा है इंसाफ की व्यवस्था में नैतिकता का प्रतीक दोस्तों ये देवी मानी जाती है।
इसी तरह जिस तरह से हमारे ईश्वर सभी को बिना भेदभाव के एक समान रूप से देखते हैं, उसी तरह से न्याय की देवी सभी को समान रूप से देखें, इसीलिए इनके आंखों पर क्या बधी होती है, पट्टी बधी होती है। यानी न्याय किसी जाति विशेष को देखकर नहीं दिया जाता, किसी धन को देखकर नहीं दिया जाता, ठीक है। ये ये जो न्याय है दोस्तों, ये पट्टी क्या है दोस्तों, ये सभी के लिए एक समान हो, चाहे अपने आप का कोई कितना ही बड़ा तुर्रम खां क्यों हो, ठीक है। चलिए अब अगले सवाल पर आते हैं दोस्तों। एक सवाल यहाँ पर मैं आपका और दूर कर दूं, ठीक है। ये दोस्तों हाथ में तराजू क्यों? तराजू का मतलब होता है कि आंखें बंद होने के बाद भी हम क्या करेंगे, हम फैसला बराबरी का करेंगे। ऐसा नहीं कि दोषी को ज्यादा दोषी ठहराया जाए, ठीक है। तो दोस्तों जितना जरूरत होगा उसी हिसाब से फैसला दिया जाएगा, इसलिए दोस्तों तराजू लिया गया। और दूसरे हाथ में तलवार क्यों लिया गया? तलवार से शक्ति का प्रदर्शन किया गया, ठीक है। तलवार जो है शक्ति को दिखाती। शक्ति क्यों? देखिए जो दोषी व्यक्ति है वो तो सभी के लिए दोषी है ना। अब दोष सिद्ध होने पर हर आदमी अपना दोष मानने को तैयार नहीं होते, तो उसके साथ सख्ती से पेश आना पड़ता है, ठीक है। तो ये तलवार उसी लिए दो धाली तलवार, ठीक है, एक से बच गए तो लौटते वक्त वार करके तुमको समाप्त कर दिया जाएगा, ठीक है। कुल मिला जुला के ये एक जो है बेस है, ठीक है। अब आपके मन का जो अगला सवाल था कि वकील काला कोठी क्यों पहनते हैं, यहां भी दोस्तों मैं आपको बखूबी कम शब्दों में सब चीजें समझाऊंगा, लेकिन वकील के काला कोट पहनने की जो कहानी है ये थोड़ी सी पुरानी है, पुराने समय में जाना पड़ेगा। ये चित्र किसका इनको समझना पड़ेगा। ये इंग्लैंड के बादशाह थे दोस्तों, एडवर्ड तृतीय इनका नाम था, ठीक है। 1327 ईस्वी में वकालत की शुरुआत हुई। उस समय जो एडवर्ड तृतीय थे उनकी व्यवस्था थी। उन्होंने सबसे पहले वकीलों के लिए और जजों के लिए, दोनों के लिए एक ड्रेस कोड बनाया था। क्या बनाया था दोस्तों? ड्रेस कोड का नियम बनाया। क्यों ड्रेस कोड का नियम? अच्छा एक बात बताओ, जनता के बीच में सब लोग हैं, अगर उनके लिए कोई ड्रेस कोड नहीं होगा तो ये कैसे पता चलेगा कि कौन अलग है? जैसे पुलिस की वर्दी ही क्यों होती है, वो हमारे आपकी तरह नॉर्मल वर्दी में भी तो घूम सकती है, नहीं। फिर उनको देख के डरेगा कौन, कौन उनको पहचानेगा? देखिए उन, उनसे डरने की जरूरत नहीं, वो हमारी आपकी सुरक्षा के लिए हैं, न्यायिक व्यवस्था बनाने के लिए है, ठीक है। तो डरने की कोई जरूरत नहीं है, आप कोई गलत कार्य करेंगे तो डर तो लगेगा। तो दोस्तों वर्दी होना जरूरी है, ड्रेस कोड होना जरूरी है। तो यहाँ पर जो ड्रेस कोड की शुरुआत हुई ये 1327 ईस्वी में, ठीक है, इंग्लैंड के सम्राट क्या नाम था, एडवर्ड तृतीय, उन्होंने दोस्तों स्टार्ट किया था, ठीक है। और न्यायाधीशों की वेशभूषा तैयार की गई उस ड्रेस कोड के आधार पर। उस समय में जज अपने सर पर एक बालों वाला विग पहनते थे। आइए दिखाते हैं विग क्या होता है, ये समझिएगा, ठीक है। ये नकली बाल, ठीक है, जज के सर पर दोस्तों नकली बाल होता था। ये नकली बाल क्यों होता था? जब इसके बारे में मैंने शोध किया तो मुझे दो उत्तर मिले। पहला उत्तर मिला दोस्तों कि काफी पढ़ाई लिखाई के दौरान इन लोगों के बाल झर जाते थे, तो गंजे जो होते थे खोपड़े, ये सर ये अच्छे नहीं लगते थे, इस वजह से विग लगाया गया। एक चीज हमें मिला, ये ऑनलाइन मैंने ढूंढा तब मिला, यहाँ पे मैंने मेंशन नहीं किया, ठीक है। दूसरी बात क्या मिला दोस्तों जवाब, विग का जवाब ये मिला कि दोस्तों जो जज होता था उस समय में जब ये फैसला देता था तो जिसके पक्ष में देगा तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिसके विपरीत फैसला आएगा यानी जो सच में दोषी होगा यदि उसे सजा सुनाया जाएगा तो व्यक्ति तो दोस्तों शांत बैठने वाला नहीं, वो व्यक्ति कहीं ना कहीं जज को ढूंढकर उस पर वार करने के बारे में सोच लेता था कि इनका जो है क्रियाक्रम कर देंगे, ठीक है।
तो लोग जज को पहचान ना पाए रियल लाइफ में, इसलिए ऊपर विग लगा होता था। जब वे बाहर जाते थे तो विग रख देते थे ताकि बाकी लोगों को पता ना चले कि कौन से थे। हमें ये चीज भी पढ़ने को मिली। ये दो बातें थी, ठीक है। खैर क्या सही क्या गलत, अब तो विग का कॉन्सेप्ट ही चला गया, ठीक है। एक तरह से माना जाता है कि विग का एक फैशन चलता था इंग्लैंड में, ठीक है। विग का फैशन चलता था, स्पेशली जो वकील और जो जज होते थे उन्हीं को ये विग पहनना दोस्तों अलाउ था और कोई विग नहीं धारण कर सकता था, ठीक है। ये, ये आप समझिएगा। इसी तरह से वकालत की शुरुआत के समय में दोस्तों वकीलों की बात करें तो वकील चार तरह के वकील थे। जो शुरुआती समय में वकील थे वो चार तरह की। पहले थे दोस्तों स्टूडेंट, जो छात्र थे। दूसरे थे दोस्तों प्लीडर, इन्हें वकील कहा जाता था। तीसरे थे बेंचर और चौथे थे बैरिस्टर। आपने देखा होगा भारत में कई सारे ऐसे, जैसे गांधी जी को ले लो, ठीक है, अब उनको भी बैरिस्टर कहा जाता है। ऐसे बहुत सारे वकील थे जिन्होंने वकालत की पढ़ाई किया था और उन्हें क्या कहा जाता था, बैरिस्टर कहा जाता था। तो ये चार कैटेगरी के दोस्तों वकील भी होते थे, ये ध्यान रखेंगे अगर हम पुराने समय की बात करें तो। अच्छा, इनके कपड़े वगैरह के बारे में और चीजें समझिए। इसी के साथ समय बदला और अदालत में दोस्तों सुनहरे लाल कपड़े और भूरे रंग से तैयार गाउन पहनने की दोस्तों एक परंपरा चली। ये जो इमेज देख रहे हैं दोस्तों, इस तरह के गाउन तैयार किए गए। ये जो न्यायाधीश होते थे, जो जज होते थे, ये उन्हें पहनना अनिवार्य किया गया था। उसके बाद वर्ष 1600 ईस्वी में वकीलों की वेशभूषा में एक बार फिर बदलाव आया और ड्रेस चेंज किया गया। 1627 में सैंतीस में यह प्रस्ताव रखा गया कि काउंसिल जनता के अनुरूप ही दोस्तों कपड़े पहने तो अच्छी लगेगी, और वकीलों ने लंबे वाले गाउन पहनने शुरू कर दिए, थोड़े से लंबे लंबे वाले दोस्तों गाउन पहनने शुरू कर दिए। इस तरह से इनका एक और ड्रेस कोड बना। इसी समय एक घटना घटती है। ये जो राजा रहते हैं दोस्तों एडवर्ड विलियम तृतीय, विलियम तृतीय और यह मैरी द्वितीय, ठीक है, याद रखेंगे जो पहले थे एडवर्ड तृतीय वो तो दोस्तों 1300 की बात है, ठीक है, याद रखेंगे, यानी 14वीं शताब्दी की बात है। यहां हम दोस्तों पहुंच गए सोलह सौ चौरानवे में। सोलह सौ चौरानवे में ब्रिटेन की महारानी थी मैरी, मैरी, ठीक है, उनकी दोस्तों चेचक से मृत्यु हो गई। उनके पति जो राजा विलियम थे दोस्तों, विलियम, राजा विलियम तृतीय, ठीक है, उन्होंने सभी न्यायाधीशों को और वकीलों को शामिल होने के लिए बुलाया और सबसे कहा कि आप सभी सार्वजनिक रूप से एक जगह पर उपस्थित होंगे और एक ड्रेस कोड में उपस्थित होंगे। और ड्रेस था दोस्तों काला, काला गाउन, काला गाउन पहनकर उपस्थित होने का आदेश दिया गया। वही आदेश आज तक रद्द नहीं किया गया। वो पहनकर आए और वो आदेश दोस्तों चलता रहा। कब से चलता रहा? सोलह सौ चौरानवे ईस्वी से आज तक दोस्तों चलता रहा, ये चेंज नहीं हुआ। वही उस आदेश को कभी रद्द नहीं किया गया। यही वजह है कि आज भी जो वकील हैं दोस्तों ये काला गाउन पहनते हैं, ठीक है। हाँ, समय के साथ साथ थोड़ा सा फैशन बदला और ये कोट पैंट का चलन आ गया तो कोट पैंट पहनना शुरू कर दिया, लेकिन ये जो गाउन पहनते हैं ऊपर से, ये चलन दोस्तों यहां से आया। दोस्तों आप कहीं भी वकील देखेंगे आपको इस तरह से गाउन में देखेंगे मिलेंगे, ठीक है, वो कोट वाला हटा दीजिए, गाउन भी पहने मिलेंगे। अब कहा जाता है दोस्तों, अब जो काला रंग आ ही गया है तो उसको दोस्तों पॉजिटिविटी के लिए कहा जाता है कि काला रंग जो है ये अनुशासन का प्रतीक है।
इस पर कोई और रंग नहीं चढ़ता। देखिए काले पे कौन सा रंग चढ़ेगा, इसका मतलब है कि यह अनुशासन को व्यवस्थित करता है, नियम को व्यवस्थित करता है, यानी नियम सबके लिए एक समान है, किसी के लिए अलग-अलग नहीं है, चाहे कोई बहुत अमीर हो चाहे कोई बहुत गरीब हो, सबके लिए एक समान है, इस पर किसी और का रंग नहीं चढ़ता। यह आत्मविश्वास का प्रतीक है, ठीक है, यह शक्ति का प्रतीक है, ऐसा माना जाता है। और साथ ही जो अंदर का सफेद रंग होता है वो शुद्धता और पवित्रता का प्रतीक माना जाता है। आपको पता है वकील लोग एक बैंड भी पहनते हैं, ऐसे एक बैंड होता है दोस्तों, गले में पहना जाता है बैंड, ठीक है। ये देखिए, ये यहाँ पर एक बैंड आपको दिख रहा होगा, बैंड और एक काला गाउन और अंदर एक व्हाइट शर्ट, ठीक है। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? तो भारत जैसे देश में न केवल काला कोटी पहना जाता है बल्कि एक सफेद शर्ट भी पहना जाता है और एक छोटा सा नेक बैंड भी पहना जाता है। नेक बैंड बोलते हैं गले में पहनने वाला बैंड, नेक बैंड, ठीक है। तो वकील को यह पहचानने योग्य बनाता है। न्यायिक व्यवस्था में हर वकील सफेद नेक बैंड पहनता है और ये नेक बैंड केवल वकीलों के लिए आरक्षित है, इसे कोई दूसरा नहीं पहन सकता, ये उन्हीं के लिए दोस्तों रिजर्व है। अब क्या कहा जाता है इस बारे में कि नेक बैंड के बारे में क्या कहा जाता है, जरा ये समझिए। करा लेयर की शर्ट पर सफेद नेक बैंड की उत्पत्ति भी दोस्तों इंग्लैंड में हुई थी। इंग्लैंड की पुरानी अदालत में बैरिस्टर इस तरह की चीजें पहना करते थे। ये शैली भारतीय वकीलों द्वारा बाद में अपना ली गई क्योंकि भारतीय न्यायिक व्यवस्था ब्रिटिश, ब्रिटिश न्यायिक प्रणाली से क्या थी, प्रभावित थी, इसलिए वहां का सारा सिस्टम दोस्तों यहां लागू हो गया, ठीक है। वकील के सफेद नेकबैंड का आकार भगवान और मनुष्यों के नियमों का प्रतिनिधित्व करता है। एक तो भगवान का नियम यानी जो मानवता का नियम है उसके बारे में, और एक दोस्तों जो हम लोगों के द्वारा बनाया गया नियम है, संविधान के द्वारा बनाया गया नियम है उसको, ये दोनों चीजों को दोस्तों प्रदर्शित करता है। इसलिए ऐसा माना जाता है नेक बैंड की कहानी है, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको समझ में आ गया होगा, मेरे सभी सवालों का जवाब मिल गया होगा, ठीक है। अगर आप रात में 10 बजे समय आपके पास फ्री हो तो आप इस क्लास से जुड़िएगा, इस वीडियो सीरीज से जुड़िएगा। यहाँ हम बहुत सारे वीडियोज बनाते हैं और आपके मन की उत्सुकता और जिज्ञासा को शांत करते हैं, ठीक है। तो समय देंगे 10-15 मिनट तो हमेशा आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। यही नई चीजें समाज से अलग करेगा आपको, ठीक है। जब आप कुछ बेहतर जानेंगे तभी तो लोगों से अलग होंगे, उसी लिए वीडियो सीरीज आपके लिए बनाई जा रही है, ठीक है। तो सेशन यहीं पे समाप्त होता है, मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.